हाँ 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 है हलो स्टुदेंट वेलकम टुपाइट स्टेडी चेंजिंग देव लर्निंग आप सबी लोग का स्वागत है वाइफाइट नहीं कम्सेप्त तो बशेका एंगा इसर Assessment फट्रसे था किसी भी किसी बीटि इस 되지 हुट किया ए रोटेटिंग मशीन का यहाँ यहां पर आपका आपका कमिटेटर लगा हुआ है अगर कमिटेटर नहीं लगा होता तो भी आप तो भी आपको electricity मिलती बसड़ते हो आपको electricity जो मिलती वह आपको AC मिलती ठीक है यहाँ पर मैं अभी एक बार बता चुका हूं कि आप जब rotation करा रहे हो इसका पहले भी आपने conductor side AB AB और CD में आपने direction of current figure के साथ ही समझा रहा हूं आपने direction of current find out कर लिया अब हम यहाँ पर बिना कमिटेटर को rotate करें भी दिखाएंगे और कमिटेटर को rotate करके भी दिखाएंगे ठीक है तो आप सभी लोग बस यहाँ पर फटा फटा आ जाएए यह आपका AB है direction of current हम लोगों ने निकाली थी conductor side AB में और conductor side conductor side AB में और conductor side CD में ठीक है तो सभी लोग previous classes में जो लोग थे सभी लोग फटा फटा आ जाएए हिंदी में ही समझाओंगा आप सभी लोग कैसे हैं फटा फट मुझे बता दीजिए बहुत सारे लोग यहाँ पर जोड़ जाएए फटा फट ठीक है conductor side AB में और CD में सभी लोग एप बार फिट से current का direction देख लिजेगा मैं flaming right hand rule से यहाँ पर कराऊंगा flaming right hand rule से कराऊंगा सभी लोगों को समझ में आ जाएगा यहाँ पर ठीक है very good कि voice clear नहीं है चलिए very good देखिए यहाँ पर कैसे सभी लोग आ गया है यहाँ पर देखिए right hand rule समझ में आ गया है बिल्कुल बिल्कुल very good देखो यहाँ पर right hand rule के according आपका four finger represent करता है direction of magnetic flux आपका thumb represent करता है direction of rotation जो आप प्राइम मूँवर से प्रोवाइड करा रहे हो और आपको middle finger means आपको direction of current चाहिए ठीक है direction of current चाहिए यानि की conductor side आपके यहाँ पर एक turn है मैंने single turn की coil ली हुई है सभी लोग यहाँ पर ध्यान से सुनने कोसिस करो मैंने single turn की coil ली हुई है जिसमें conductor side है एक single turn coil में दो conductor होते है ठीक है एक सीज को आप ध्यान में रखेगा मैं आगे कोई भी objective question कराऊंगा उस पर मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं कि वहाँ पर अगर turn होगा तो आपको number of conductors में change करना पड़ेगा by multiply by 2 एक single turn coil में दो conductor होते हैं एक conductor side है मेरा AB और दूसरा conductor side है मेरा CD ठीक है तो conductor side AB और CD में हमें direction of current निकलना है conductor side AB में और CD में direction of current निकलना है देखो यहाँ पर जब यहाँ पर आपको four finger direction of magnetic flux पता है आपको direction of rotation पता है direction of rotation कैसे पता है क्योंकि प्राइम ओर से आप ही provide करा रहे हो आप suppose करो कि थाम उपर जा रहा है इसका मतलब आप clockwise direction मे घुमा रहे हो ठीक है अब आप conductor side AB में क्या देख रहे है कि मेरा middle finger conductor side AB में अंदर की तरफ है इसका मतलब conductor side AB में जो cross का show करने का मतलब है यहाँ पर इसमें current क्या हो रहा है current अंदर जा रहा है cross show करेंगे इसका मतलब क्या है इसमें current अंदर जा रहा है सभी लोग के समन में आ गया फिर उसके बाद conductor side CB में देख लीजे यहां तो जब clockwise direction में गुमाओंगे तो इसमें current आक अंदर की तरफ है और conductor side CD में आपका middle finger बाहर की तरफ है क्लियर है current उस conductor में current क्या है बाहर के तरफ है मिस बाहर आ रहा है अब सभी लोगों को यहां तक clear हो गया होगा ठीक है आप देखिए यहां पर आगे suppose करो कि आपने rotation दिया आपने rotation करा के AB जब perpendicular direction में था तब आपका maximum EF induced हो रहा था कैसे maximum EF induced हो रहा है देखो यहां पर देखिए यहां पर यहां पर मैं side में समझा रहा हूं सभी लोगों को जब हम conduct time के according EF draw करेंगे देखो जैसे जैसे आप जैसे suppose करो कि आपका flux के direction में ही flux के parallel में ही आपका conductor है flux के parallel में जब conductor है तो EF induced क्या होगा zero फिर उसकी बाद क्या करोगे आप दीरे दीरे अपने चला जाएगा perpendicular आता चला जाएगा तो दीरे दीरे जब बढ़ेगा तो similarly EF भी दीरे दीरे क्या होगा increase होगा और एक time ऐसा है कि conductor side AB में आपको maximum induced DMF मिल रहा होगा maximum induced DMF कब मिलेगा at position of 90 degree मिलेगा यानि 5 by 2 पे मिलेगा देखो यहां पर maximum induced DMF मिला कि नहीं दोस्तों बताओ EMF maximum E maximum मिला कब मिला जब आपका पूरा perpendicular होगया ठीक है-45 डिग्री पे क्या मिलेगा कम राधा मिलेगा maximum कब मिलेगा जब आपका पूरा perpendicular हो जाएगा मपूरा perpendicular आ गया अब क्या करो को दोबारा से दोबारा से रोटेट कराऊ दोबारा जब रोटेट कराऊगे पूरा 180 डिगरी पोजीशन फिले के आओगे तो Conductor Side AB की आप जो यहाँ पर AB था पो सीडी की बोजीशन पर ठीक है फिर में जब कंड़क्टर साइड बी दुबारा से जीर हो गया तो जब आप पूरा 180 डिग्री साइकल ले रहे हो तो आप बढ़ रहे हो फिर उसके बाद घट रहे हो तो यह मैं फिजितर बढ़ेगा फिर उसके बाद जैसे पहला आते चले जाओगे जैसे फ्लक्स-वाइन के पहला आते चले जाओगे तो इमेंफ क्या होग याँ देखो अब यहां पर क्या होगा in the same है अब करेंट इसमें क्या होग्ता है ऑप पूरा से नेगेटिव कब्रोटेंटर निकालो अब यह सई करें वी करनका डीक्शन क्या है पॉजिटिव है यादि यानी MF Induced maximum maximum negative side में है और फिर इसके बाद 0 हो जाएगा E maximum आपको negative minus में E max मिलेगा कम मिलेगा minus में E max जब आप दुबारा से conductor side AB को negative direction में rotate कराएंगे जब आप conductor को दुबारा से negative side में rotate कराएंगे तो negative side of EMF मिलेगा यानि AB में current बाहर आएगा current बाहर आएगा इसका मतलब negative में e max generate होगा maximum emf induced negative direction में generate होगा वो कब होगा वो जब होगा जब 270 degree पे होगा कब होगा वो 270 degree पे होगा 270 degree का मतलब क्या हुआ 3 pi by 2 हुआ 270 degree का मतलब कितना हुआ 3 pi by 2 position पे क्या होगा आपको maximum induced emf मिलेगा लेकिन negative direction में मिलेगा आप देख सकते हैं कि inside the armature, inside the armature जो EMF induced हो रहा है, inside the armature वो EMF induced होता है, AC, alternating nature का होता है, EMF induced जो inside the armature होता है, वो alternating nature का होता है, clear हो गया सभी लोगो, समन में आ गया, फटावट बताईए, सभी लोगो समन में आ गया है, यहाँ पर, देखें अभी भी यहाँ पर जब हमने commutator को rotate करा दिया है, तो CD side में current direction वैसे ही है, यानि कि load के through, load के through current का direction कैसा है, load के through current का direction अभी भी वही है, ठीक है, load के through current का direction क्या है, अभी भी same direction में है, इसका मतलब load के through current का direction change नहीं हो रहा, because of rotating commutator, rotating commutator की वज़ए से, rotating commutator की वज़ए से, लोड में करेंट का डारेक्शन चेंज नहीं हो रहा है आपको एमिद्वेंड ऑप साइड में मिल रहा है आप किसी भी साइड की बात कर लिजे गाला है वह आपको किस नेचर का मिल रहा है आपको AC nature का मिल रहा है alternating nature का मिल रहा है सभी लोगों को समझ में आ गया है यहां पर very good ठीक है clear चलिए सभी लोगों को समझ में आ गया होगा यहां तक विल्कुल very good फिर से बताने का क्या है आपर रामप्रीच चोहां जी देखो यहां पर rotate कराओ यार जब रोटेट कराओगे तो flux maximum cut करेगा एक बार और एक बार maximum cut करेगा तो EMF maximum मिलेगा at position 3 and at position 3 by 2 यानि कि आपका 270 degree position पे जब negative direction में cut करेगा maximum तो negative direction में आपको EMX मिलेगा देखो conductor side AB में conductor side AB में dot मिल रहा है ना आपको dot मिलने का मतलब क्या है कि conductor side AB में negative induced DMF है negative induced DMF है कि नहीं माइनस में EMX मिल रहा है कब मिल रहा है जब पूरा परपेंडिकुलर है परपेंडिकुलर है negative में perpendicular है not positive में ठीक है समन में आ गया very good conductor का position mention कर दिया है sir c d and a b ठीक है चलिए next आप देखिए आपके सामने heading आपके सामने heading ये principle of generator principle of generator की heading थी अभी लगाईएगा मत sir अभी मत लगाई ठीक है तो देखो अब इसी तरह जब आपको पता चल गया कि आपका किसी भी मशीन में किसी भी मशीन में आर मेचर में जो EMF induced होता है वो कैसे nature का होता है alternating nature का होता है ये question आप सभी लोग ये जो topic है ये point है इसको दिमाग में भर लीजेगा कि आपका induced DMF कैसा है induced DMF आपका alternating nature का है alternating voltage है objective में examination है पूछा जा चुका है आर मेचर में जो induced DMF होता है वो किस nature का होता है AC first option AC second option DC third option AC and DC both D option ननाव दैवाओ तो आपका कैसा होता है AC in nature होता है ठीक है देखें अब यहाँ पर ध्यान दो rotating commutator rotating commutator अब मैंने आपको previous figure में दिखाया कि आपका commutator rotate कर रहा है जिसकी वजह से आपका direction of rotation क्या है load के according load के around direction of rotation क्या है y to x है अब यहाँ पर मैं fix फिर से 3 figure बनाता हूँ और सभी लोगों को वो चीज़ समन में आ जाएगी सभी लोग ध्यान देते रहिएगा यह आपका brush connected है AB से rotating commutator ध्यान दी जेगा सभी लोग commutator side है यह A, यह B यह S, यह N यह conductor side AB यह conductor side CD एक cross generate हो गया एक dot generate हो गया ठीक है और यह आपका prime mode से आप इसे घुमा रहे हो prime mode से prime mode से आप इसे घुमा रहे हो load position यह हो गए आपकी Y यह हो गए X, X और Y, यह आपका load है जिसमें current flow कर रहा है Y to X, कैसे अभी मैंने आपको बताई दिया था ठीक है अब suppose करो कि आपका commutator rotate नहीं करता एक condition है कि आपका commutator rotate नहीं करता तो क्या होगा आप सभी लोग देख लिजे अगया है यह आपका Y है और यह X है यह आपका load है suppose करो कि इसमें commutator rotate नहीं किया देखो यहाँ पर commutator के मैंने दो section मनाए हुए है एक commutator section है आपका AB A, A side है A segment है यह commutator का दूसरा segment है B यहाँ पर भी commutator को rotate नहीं कर Rider जब commutator को rotate नहीं कर आया तो आपकी coil देख लिज़े rotate कर गई है ठीक है आपकी coil rotate कर गई है आपका coil जो है वह rotate कर गई है की कोई लोटेट कर गई है देख सकते हैं आप लोग सभी लोग फिगर में ठीक है अब देखो यहां पर यह इसे जाएगा आपका सीक्वेंस करेंट में लिख देता हूं यह आपका सीक्वेंस है आपका सीक्वेंस है किसमें यह सीक्वेंस है इस वाले फिगर में ठीक है बैं नहीं है क्या मतलब अब मतलब गरुट कोमेंतेटर रोटेट यह हुआ what is the direction of current, what is the direction of current, direction of current is x through y, यानि क्या हो जाएगा y, small b, फिर capital b, फिर capital a, फिर c, फिर d, फिर उसके बाद, इधर छोड़ा चिप जा रहा है तो मैं इधर लिख देता हूँ, आप क्या है y, b, capital b, capital a, c, d, d, c, d के बाद आपका current आ रहा है a, a के बाद जा रहा है, x में, x के बाद जा रहा है y में, ठीके, तो आपका क्या है, है सिक्वेंस करेंट देखो लोड के क्रॉस लोड के क्रॉस करेंट का डिरेक्शन चेंज हो गया कमिटेटर के पोजीशन नहीं चेंज होने की वज़े से कमिटेटर के position नहीं change होने की वज़े से load के cross load के cross आपका current का direction change हो गया है तो कमिटेटर क्या करता है कमिटेटर आपका unidirection में convert करता है यानि कि जो bi-directional आपको मिल रहा है alternating AMF मिल रहा है आपको armature coils के cross उसको unidirectional में convert करता है as a mechanical rectifier काम करता है आपका कमिटेटर किस तरह काम करता है mechanical rectifier के तरह काम करता है यानि unidirectional में convert करता है bi-directional EMF को unidirectional में convert करता है clear है electronics student का कहना है कि जरूँ थोड़े ना है किसी भी machine को AC और DC दोनों में use कर सकते हैं यहां बिल्कुल जरूँ नहीं है कि आप किसी machine को AC और DC दोनों में use कर लीजे हर एक का construction अलग अलग तरीके से होता है ठीक है जी बिल्कुल समझ में आगया है यहां पर commutator का position नहीं change होने की वज़े से क्या हुआ current का sequence क्या मिला यह मिला आपका देख सकते हैं current का sequence यह मिला जो की आपका load के direction में load में current की direction को change कर दे रहा है commutator के position नहीं change होने की वज़े से इसी लिए कमिटेटर का rotate होना भी जरूरी है सभी लोगों को सहुन में आ गया है यहां पर सभी लोगों को सहुन में आ गया यसी लिए यहां पर rotate करना भी बहुत जरूरी है किसको rotate करना बहुत जरूरी है commutator को rotate करना भी बहुत जरूरी है ठीक है चलो very good next rotating commutator आपका आपको समझ में आई गया होगा अब आप देखो अब जो प्रिंसिपल ऑफ जनेरेटर इसके पहले मैंने हेडिंग दिखाई थी अभी आप लोगो वो फिर से दिखाऊंगा और फिर से उसकी बाद उसको पढ़ना लेकिन उससे पहले फिगर देख लो उससे पहले फिगर देख लीजिए देखो यहाँ पर यह मेरा नॉर्थ टू साउथ फ्लक्स फ्लो कर रहा है मैगनेटिक लाइंस और फोर्सेज अब इसमें मैं मैं आपको पोजीशन वाइस दिखाऊंगा और उसके बाद यह में फिंडियूज दिखाऊंगा ठीक है यह पोजीशन है आपकी मैगनेटिक लक्स लाइंस है यह मैगनेटिक फील्ड लाइंस है देखों यह पोजीशन है आपकी पोजीशन वन यह पोजीशन हो गई टू यह हो गई त्री यह हो गई 4 यह हो गई आपकी 5 यह हो गई आपकी 6 यह हो गई आपकी 7 यह पोजीशन हो गई आपकी यह ठीक है लोगों को दिख रहा है हाँ very good यह है आपका 1 पोजीशन 2 पोजिशन sorry 3 position पे maximum है 3 position 4 position 5 पे 0 6 7 पे maximum and 8 पे 0 देखो यहापर सभी लोग देखिए यह E maximum है और यह negative में E maximum है यह induced DMF है with respect to time T देखो देखें यहापर सभी लोग ठीक है देखो position 1 और position 5 position 1 and position 5 यह दोनों quite perpendicular है sorry quite parallel है किसके parallel है magnetic lines of forces के parallel है magnetic lines of forces के parallel में है ठीक है यह magnetic lines of forces है magnetic lines of forces यह magnetic lines of forces है इनी magnetic lines of forces के parallel में है position 1 and 5 इनी magnetic lines of forces के parallel में है तो parallel में होने की वज़े से position 1 पे position 1 पे आपको कोई भी EMF नहीं मिल रहा और position 5 पे भी आपको कोई भी EMF नहीं मिल रहा लेकिन जैसे जैसे आपका position 2, 3 and 4 है आप देख सकते हैं कि 2, 3, 4 आपका maximum flux linkage area में है तो 2, 3, 4 के across आपका 2, 3, 4 आपका क्या है EMF induced कर रहा है जैसे जैसे आप flux lines के बीच में आ रहा है देखो इधर parallel थी फिर आप magnetic flux lines के बीच में आ रहा है तो EMF induced हो रहा है 2 position पे 3 position पे perpendicular है 3 position पे magnetic field lines क्या है आपका perpendicular है purely perpendicular है यानि theta is equals to approximately 90 degree है इसी को हम कहेंगे magnetic neutral axis इसी को हम क्या कहेंगे magnetic neutral axis magnetic neutral axis क्या होती है आपकी magnetic flux line से 90 degree पे होती है magnetic flux line से 90 degree पे होती है जहाँ पे आपको क्या मिलता है आपको maximum EMF induced मिलता है जहाँ पर आपका position 3 and 5 है position 3 and 7 sorry position 3 पे और position 7 पे आपका maximum flux linkage हो रहा है position 3 पे and position 7 पे maximum flux linkage हो रहा है जहां पर हाभ में maximum EMF induced मिल रहा है 3 पे देख लिए और 5 पे देख लिए 3 पे देख लिए और 7 पे देख लिए देखों यहाँ पर मिल रहा है गी झूझा दोस्तों 7 पे आपको minus में EMACS मिल रहा है और 3 पे आपको जा रहाए यह में 0 जा रहा है clear हो गया है यहां पर सभी लोगों को सभी लोगों को clear हो गया होगा जी हां 8 पर कुछ value होगी सुभाम खंडोटा जी ठीक है very good clear है सभी लोगों को यहां पर अब जितने लोग को समझ में आ रहा है सभी लोग फटा फट थोड़ा session को like करते रहो share करते रहो दोस्तों में और सब्स्राइब करदो चैनल को जिन लोगों अभी तक नहीं किया है दोस्तों में शेयर करते रहिए ताकि ज्यादा से ज्यादा से स्टूडेंट सीज को पड़ पाएं ज्यादा ज्यादा इसको स्ट्रेश समझ अधी के चलिए कि विमला प्रसाद बराय जी यहां पर मैंने एक्जामपल के तौर पर आठ पोजीशन ले लिया है ठीक है पोजीशन एट मैंने एक्जामपल के तौर पर ले लिये कुछ गेशन पर प्रिंसिपल अब जनेटर अब या भी अभी अभी समझ गया अब अब जनेटर आपकी स्क्रीन पर लगा दिया जा रहा है अब आप उसको पढ़िए उसको ध्यान से ठीक है कि अश você नहीं असर ये पूरी है कविधिन की बुर्य कोईल है ये पूरी कोईल है सिंपल रोटेटिंग कोईल यह के क्वाइल चीमिंज्ट करा है दिखें आप पॉयल है आपकी clear सो चलो वेरिगुड देखो आपके स्क्रीन पर आ रहा है principle of generator इसको ध्यान से सुनिए ठीक है ध्यान से देखिए और उसके बाद समझने की कोशिस कीजिए वेरी गुड यहाँ पर कुछ लोग dislike वाले भी हैं पता नहीं उनलों को problem क्या हो रही है कोई बात नहीं चलिए कुछ लोग को नहीं पसंद आता है तो वो लोग dislike करते हैं कोई बात नहीं ठीक है आपकी स्क्रीन पर principle of generator का लग चुका है ठीक है आप उसको ध्यान से पढ़ो यह पूरा एक coil है clear पूजा उड़ा जी Interpol मैंने नहीं पढ़ा है अभी यहाँ पर तो Interpol की बात मत करो Interpol जब मैं पढ़ाओंगा तब आप यहाँ पर discuss करना ठीक है जब Interpol पढ़ाओंगा तब discussion करना Interpol यहाँ पर नहीं पढ़ा रहा हूं ना मैं आपर मैं आपर अभी बहुत ही basic चीज़ बता रहा हूं तब उस basic चीज़ को पढ़ो बस extra पर smart बनने की कोशिश मत कीजिए त्रिपाठी ग्याने इस दो पर EMF induced रोना चालू हो रहा है दो पर देखो दो दो पोजिशन यह है पोजिशन टू है जिस पर EMF induced रोना चालू हो रहा है अभी आपकी screen पर नहीं आ रहा है जब screen से यह हटेगा तब आपको समझा दिया जाएगा ठीक है अभी इसको पढ़ो हो जो आपकी screen पर लगा हुआ है ठीक है ĐiG Atticus अटीकने टिटिक्रंफी अ वह एक्सी अधिस होती है सौम्यराजन महापत्रह मेंघनिटनीटल एक्सी आकसी होती है जहां पर आपका मेंगनेटिक फ्लक्स नहीं होता ठीक है मेंगनेटिक फ्लक्स के परपेंडिकुलर होता है जहां पर मेंगनेटिक फ्लक्स नहीं होता वह यह एकसे आपका लोड में direction of current change हो जाएगा ठीक है लोड के cross direction of current same होना चाहिए DC generator में एक ही direction में current flow होना चाहिए अगर change नहीं होगा तो आपका लोड में direction of current change हो जाएगा जैसा आपको alternating मिल ला था आपको output पे भी alternating मिलने लगेगा ठीक है चलिए मने का मतलब है magnetic neutral axis जीने का मतलब है जीन जीमेट्रिकल neutral axis जीने का मतलब है जीमेट्रिकल neutral axis आपकी स्क्रीन पर जो आ रहा हो इसमें लिखा हुआ है consider a simple coil rotating between north and south poles at position 1 & 5 at position 1 & 5 conductors rotation is quite parallel to the flux lines therefore there is no rate of change of flux linkage consequently induced DMF is 0 the axis along position 1 & 5 is known as magnetic neutral axis which is always 90 degree to the flux lines हमेशा flux lines से position 1 पे और position 5 की position को हम क्या आते हैं magnetic neutral axis बोलते हैं जैसे हम जो हमेशा 90 degree पे होती है position 3 & 7 position जो है 3 & 7 वो conductor की rotation perpendicular है किसके flux lines के maximum flux linkage होने के लिए और maximum induced DMF ओने के लिए perpendicular होना ही जरूरी है एक complete mechanical rotation के लिए आपको एक complete mechanical rotation करने के लिए मतलब जब अब पूरा फूरा इस coil को 360 degree rotate कराएंगे जब को पूरा इस coil को 360 degree rotate कराएंगे तो आपको एक electrical cycle मिलेगी यह आपको लिखा हुआ है कि for one complete mechanical rotation there is one electrical cycle which is periodic in nature जो periodic होगी nature में और उसके बाद इसे हम बोलेंगे जिसे हम कहते हैं bi-directional देख रखते हो आपके एक positive direction में मिल रहा है और एक negative direction में मिल रहा है यह induced bi-directional है bi-directional है जिसको हम unit directional ने convert कर देते हैं जिसे हम किसे convert करते हैं कमिटेटर से convert करते हैं clear चलो ही very good next next आपकी screen पर आ गया है अब देखो next आप next लगा दो sir next slide लगा दीजे अमित आचा पुरे जी geometrical neutral axis वह एक्सेस होती है जहां पर आपका mechanical balance maintain रहता है ठीक है rotor आपका mechanical balance nature पर होता है geometrical neutral axis वही एक्सेस होती है ठीक है जहां पर आपकी पूरी machine balance condition पर होती है चलो आपकी screen पर आपकी screen पर रिकुनायक between b b slash w का मतलब है between ठीक है constructional details चलिए constructional details में आपके सामने है common features of rotating electrical machine तो common features of rotating electrical machine के common features क्या है consist of stationary part known as stator and rotating part rotating part known as rotor with minimum possible air gap कितना air gap होता है 1.5 to 2 mm they contain hydropolar structure hydropolar structure का मतलब होता है alternate north and south poles of even numbers alternate north and south poles of even numbers excitation जो होता है essentially क्यासा होना चाहिए dc होना चाहिए essentially excitation is essentially dc voltage यहां cottage लिग गया actually excitation is essentially a dc voltage ठीक है excitation कैसा होना चाहिए dc voltage होना चाहिए चलो देखो यहां पर मैं पूरा एक figure बनाऊंगा भी dc generator का और सभी लोग उसका अपनी अपनी copy में बना लीजेगा ठीक है चलो तब तक सभी लोग जो लिखा हुआ उसका अपनी अपनी copy में लिख लीजेए उसके बाद मैं यह फिगर बना देता हूं आप इसको फिगर बना लीजेगा ठीक है चलिए बना देता हुआ लोग जड़ी कंस्ट्रक्शनल डीटेल का फिगर बना रहा हूं दोस्ता आपकी स्क्रीन पर अटा दीजिए किस्क्यषण है किस्क्री आफ़ दू llय स्क्रीज में ठवगी हूं नीरे ज्यादा इलेक्टिकल जीने भी में बताऊंगा बस वेट करो ठीक है जीने भी में बताऊंगा वेट फॉर सम टाइम यह DC सप्लाई है आपकी पोल्स आर रिविटेड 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 और जॉइंटेड पोल्स आर रिविटेड और जॉइंटेड तुद योग यह आपका योग है यह आपका बेस है यह आपकी फील्ड वैंडिंग है फील्ड वैंडिंग साउथ पोल नॉर्थ पोल नॉर्थ पोल साउथ पोल यह आपके अर्मेट यह आपके कंड़क्टर्स हैं इस रार्मेटर कंड़क्टर्स अर्मेटर कंड़क्टर्स और वाइंडिंग आर्मेचर कंड़क्टर और वाइंडिंग ठीक है और यहाँ पर आपकी यह आपकी शाफ्ट जो कीड है कीड का मतलब लॉक्ड है ठीक है शाफ्ट यह आपका बेस चलो यह आपके सामने है ठीक है पैंटकश पाल जी का कहना आर्मेचर क्या होता है ठीक है एर गेप ज्ज़दा हो गया तो मशीन का पावर पोलस है यह यह फील्ड पोलस है सबंधे लोग ध्यांदेना यह आपके फिल्ड पोल्स है है कि यह और पर मैंने मैंठेकर को सकते हैं और यह लोग पूछ ता À से आपका उसका हुआ जहां से आप अस्हुते हैं जो में वैंड यह इलेक्तिर्ल आप अपाणकुत लेते हैं जैसे सिंग्रोन आप आर्मेचर बाइंच रेमिय्च से वाइंच से उसी बसक्न आपस्यटफ लेते हैं ऐता सबस् mismosहें वहां पार्मियंच से तो देते हैं लेकिन आप फिल्ड निकल सर की आज क्लास लगी है इसिका सिंग लगी है निकल सर की क्लास जाके वहां पर सर्च कि रिए ठीक है फील्ड पोल अभी लिखवा रहा हूं चंदन सीग आपको सारे सारे के सारे मिल जाएंगे clear है ऑड देखो यह पर यह आप किए आपके जीए पर इननान ऑन मल्ो रोटेंग यलेक्टिकल मशीन हो ही है रोटेटिक मशीन ही नहीं होई है है सभी अपन्य आपने कॉप्इम ayam fabric बना लीजेगा फ्लक्स-ब लिए यह घर से यह सितरे डर्व से त्रेवल करेगा एर गेँध्र से ट्रेवल करेगा त्रियो के नहीं योग से जो फल Swam Dass stopped통 वह आपका व्रिक्वेर करेगा वह 5 सै निचा और फ़्लक्स करेगा ऊपर आपका फनीचे कारेगा कि फ्लक्स जो योग से ट्रेवल कर रहा है वो कितना है वो फाइवाई टू है ठीक है अब आपकी स्क्रीन पर इसका नोट साने वाला है देखो कर्स्रेक्शनल डीटेल का दोबारा लगा दीजिए स्लाइड अ कि समझ में आ गया है यहां पर कितना ट्रेवल करेगा फ्लक्स योग के थ्रू फाइवाई टू फ्लक्स ट्रेवल करेगा योग के थ्रू तो योग के क्या प्राइमिरी फंक्शन से है योग के क्या प्राइमिरी फंक्शन है योग के त्री तीन फंक्शन है एक प्रोटेक्टिव कवरिंग के तरह कारे करता ह पूरे मशीन के लिए एक्टाइज प्रोटेक्टिफ गवरिंग टू यह सबोर्ट करता है और यह फ्लक्स पास करेगा वो फाफ अभड़ flux होगा यहनि अगर 5 is the total flux 5 is the total flux तो यहां पर 5 by 2 flux जो है वह आपका योग से पास करेगा समझ में आ गया अरे अभी रुख जा दीपक कुमार सब लिखवा रहा हूं यार सब बता रहा हूं ठीक है चलिए next आपके next slide लगा दीजे next slide आपकी screen पर आ रही है उसको ध्यान से पढ़िएगा therefore yoke should be of good magnetic material इसलिए योग आपकी अच्छी magnetic material की बनी होने चाहिए small machine में जो yoke होती है वो आपकी cast iron की होती है large machine के लिए जो आपकी होती है वो fabricated steel की होती है ठीक है आपका योग कैसा बना होना चाहिए योग इसलिए अच्छे magnetic material का बना होना चाहिए क्यों therefore yoke should be of good magnetic material for a small machine it is of cast iron and for large machine it is of fabricated steel when DC machine is operating under power electronics converter circuit power electronic converter circuit के अंदर जब आपका DC machine काम कर रही होती है तो उसमें हम laminated yoke को prefer करते हैं ठीक है laminated yoke को prefer करते हैं आपी के सामने सब कुछ notes लिखा हुआ है सभी लोग इसको अपने अपनी copy में लिख लिजेगा और फटा फटा भी तक बता दीजे कि यहां तक सभी लोग को समन में आया या नहीं yoke should be of good magnetic material योग अच्छे magnetic material का होना चाहिए होता है लेकिन जब DC machine आपर olduğ味ा decir के लिए तापका योग लेंटेड होता है ठीक है योग कैसा होता है ले इंटी में भी बता दिया हिंदी में भी बता आपका लेनरेट होना चाहिए ठीक है चलिए में अब हटा दीजे सरी स्लाइड को समद में आने सभी लोगो एक एक बच्चा है बार-बार जीडी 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 रहा है ठीक है पता नहीं क्यों GD बार-बार यहां पार पूछ नहीं है यह इलेक्ट्रिकल इंजिनिंग की क्लास एठीक है फिर को disturb मत कीजिये रमेश कुमार हिंदी में notes नहीं लिखवा सकता आपको हिंदी में या पर describe कर सकता हूँ ठीक है हिंदी में describe कर सकता हूँ हिंदी में लिखवा नहीं सकता clear चलो यहां तक सभी लोगों का समन्में आ गया किसी को भी किसी भी तरीके का problem है तो फटाफट बताईए नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर आ रहा है नेक्स स्लाइड नहीं तो पोल्स लेमिनेट करने से लेमिनेट कर देने से आपके लॉसेस कम हो जाते हैं ठीक है लेमिनेट ही क्यों वन पर्सन इस आसकिंग अमिद कुमार इस आसकिंग लेमिनेट क्यों करते हैं तो लेमिनेट करने से आपके लॉसेस कम हो जाते हैं एडी करेंट लॉसेस कम हो जाते हैं ठीक है चलिए लेमिनेट कर देने से आपके लॉसेस कम हो जाते हैं अमित कुमार लेमिनेट कर देने से आपके लॉसेस कम हो जाते हैं लेमिनेट कर देना means आपके पतली-पतली स्टिप्स में डिवाइट कर देना लेमिनेट कर देने का मतलब यह होता है कि पतली-पतली strips में डिवाइट कर देना पूरे के पूरे योग को आप पतली-पतली strips में डिवाइट कर दीजिए जीडी की क्लास यहां पर मत पूछो यह Electrical Engineering की क्लास है यहां पर disturb बहुत ज्यादा हो जाता हूँ मैं जबी भी आप GD की class बार बार पूछते हैं ठीक है losses कम हो जाते हैं यहां पर ठीक है चलिए very good सारे तरीके के loss होते हैं सुम्म सैनी जी जी सी डीसी जिनेटर में कोई special नहीं है machine ठीक है चलो very good next आपकी screen पर आ रहा है next slide आपकी screen पर आ रही है polls के लिए इसको पढ़ो आप हाँ लगा दो next next screen पर लगा दीजे पोल्स लिखाओ आपके सामने पोल्स सभी लोग इसको इसको लिख लीजेगा अपनी कॉपी में magnetic medium एक lossless medium होता है there is no loss as in electric circuit like heat ठीक है magnetic medium का हमेशा क्या होता है आपका एक lossless medium होता है वहाँ पर कोई भी एक electric loss नहीं होता है कोई भी एक heat के तरह loss नहीं होता ठीक है the basic function of the pole is to produce working flux यहाँ पर marking flux लिख गया है the basic function of the pole is to produce working flux the basic source of flux is permanent magnet and the flux around it the basic source आपका flux का है वो permanent magnet है और इसके चारों तरफ का flux है ठीक है flux का basic source क्या है flux का basic source है आपका permanent magnet और इसके flux जो उसके चारो तरफ फ्लक्स है जो controllable नहीं होता in order to control the machine in order to control the machine its flux should not should be controlled in nature machine को control करने के लिए जो flux है उसको control करना बहुत जरूरी है in order to control the flux in order to control the machine its flux should be controllable in nature therefore electromagnets are used इसलिए electromagnets का use किया जाता है ठीक है in order to produce definite poles the polarity of a pole depends upon two things the first one is excitation second one is orientation ठीक है अब आप यहां पर इस चीज को समझने कोशिश कीज़ेगा जो मैं बता रहा हूं ठीक है आपका पहले फिर से पढ़ लो एक बार magnetic medium lossless medium होता है वहां पर कोई भी electric circuit के तरह loss नहीं होता है कि जैसे electric circuit में heat loss होता है i square r loss होता है ठीक है basic function है pole का working flux को produce करना तो basic source flux का क्या है permanent magnet है और उसके चारो तरब का flux है ठीक है जो हमेशा controllable होना चाहिए जो हमेशा controllable होना चाहिए लेकिन नहीं होता तो control करने के लिए क्या करोगे आप control करने के लिए आप क्या करोगे electromagnets का use करोगे electromagnets का use करोगे अब electromagnets और permanent magnets का use कहां पर करते हैं सभी लोग ध्यान से सुनने की कोसिस किजिएगा ठीक है सर हटा दीजे slide electromagnets और permanent magnets कहां पर यूज करते हैं और excitation और orientation का मतलब क्या है ये भी ध्यान दीजेगा कि आपकी स्क्रीन पर लखा हुआ है in order to produce definite poles in order to produce definite poles the polarity of pole depends upon two things polarity of pole pole की polarity दो चीजों पर करती है कि आप excitation किस तरीके का दे रहे हैं और orientation यानि आपने pole पर winding किस तरीके की बांदी है ठीक है इस चीज को समझने की कोजिस कीजिएगा ठीक है fabricated steel का मतलब होता है आपने उसमें किसी material को mix किया है ठीक है fabricate किया है orientation का मतलब बता रहा हूँ अभी अभी बता रहा हूँ ठीक है देखो यहाँ पर permanent magnet permanent magnets और electro magnets का मतलब क्या है तो permanent magnet का मतलब क्या है suppose करो कि आप large size की machine का यूज कर रहा है ठीक है electro magnets का मतलब यह है कि आपने iron का piece त्यार किया उस iron के piece में अगर आपने electricity दी जैसे मैं यह आपे iron के piece में अगर मैं coiling कर दूँ इसको मैं basic में भी बता चुका हूँ iron के piece में अगर मैं coiling कर दूँ तो यहाँ पर क्या होगा यह plus है यह minus है तो गरम होता चला जाएगा और देखो आप current का direction अगर यह है तो यह flux produce करेगा flux कैसे produce करेगा क्योंकि north pole create हो जाएगा यहाँ पे और south pole create हो जाएगा यहाँ पे iron के piece आपका बन जाएगा magnet इसे ही हम बोलते हैं electro magnet जो बनता है electricity की की वजाएसे ठीकिए magnet जो produce होता है electricity की वजाएसे यही आपका क्या कर लाता है electro magnet कर लाता है ठीकिए ढदेखो आप किसका use कहां कहां करते हूं हमेसा द्यान देना कि electro magnets का use हम करते हैं Mac disease lightning का use करinga हम small machines में Elect Hero Magnature का use करते हैं small machines में जबकि permanent magnet का use करते हैं large machines में ठीक है Electro Magnets का use कहां पे करेंगे? small machines में करेंगे और permanent magnets का यूज का कहां पे करेंगे? large machines पे करेंगे क्यों ऐसा करेंगे? प्रहुंसर commerce होती है तो जब वहाँ पे permanent magnet जो hard steel से बने होते हैं hard material से बने होते हैं जिनका hysteresis area जादा होता है जिसमें hysteresis loss जादा होते हैं लेकिन सारे losses को overcome करते हुए भी हम large size machines में permanent magnets का use करते हैं क्यों क्यों क्योंकि machine को जब आप बंद करने के बाद दुबारा start करते हैं तो वहाँ पर आपको electricity अलग से ना देने की ज़रत पड़े आपका वो residual magnetism जो पहले से magnetic flux बचा हुआ है वो flux ही आपका EMF generation के लिए काफी हो that is why हम large machine जो बड़ी size की machine होती हैं वहाँ पर इसलिए हम permanent magnet का use करते हैं suppose करो कि अगर आप वहाँ पर electromagnet का use कर रहे होते तो क्या होता अगर आप वहाँ electromagnet का use कर रहे होते तो आपको उसको magnetic full magnet चाहिए full flux create करने के लिए यानि कि suppose करो कि आपको 5 flux चाहिए तो उस 5 flux को प्राप्त करने के लिए आपको बहुत देर तक supply की requirement होती बहुत देर तक आपको उसको magnet बनाने की जड़त पड़ती यानि कि आप उसे पहले magnet बनाते फिर उसके बाद आप क्या करते ये मेंफ का generation करते जिससे आपको टाइम लगता तो वहाँ पर इसलिए हम के समस्ट के सब्सक्राइब करेंगे परमाने मेंगनेट का बना लेंगे तो that small part of phi small part of phi that small part of phi enough to create easy ठीक है easy को generate करने के लिए काफी है क्योंकि generated EMF आपका P5NZ upon 60A होता है जो depend करता है flux पे और speed पे तो अगर अगर आपका small flux है तो भी वो generated EMF को क्या कर देगा generate कर देगा small machines में आपको losses को बचाना होता है अगर आप वहाँ पे permanent magnet लगा देंगे जो कि आपके hard magnetic material से बने हुए हैं तो आपका क्या होगा वहाँ पे stresses losses बढ़ जाएंगे इसलिए हम small machines में किसका यूज़ करते हैं ये electro magnets का यूज़ करते हैं जबकि large machines में किसका यूज़ करते हैं permanent magnet का यूज़ करते हैं clear समझ में आ गया राहूल मिश्रा जी सब डेटा मिलेगा सारा कुछ डेटा मिलेगा wait कर लो सब कुछ एक बार में machine में नहीं पढ़ाए जा सकता ठीक है हम एक एक चीज़ को दीरे दीरे देके चलेंगे चलिए समझ में आ गया यहां तक चलिए very good तो यहां पर आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि आपका pole जो होते हैं वो किस magnetic material के बने होते हैं permanent magnet और electromagnet दो टाइप की होते है permanent magnet और electromagnet ठीक है loss के बारे में यहां पर मैं आपको बाद में बताऊंगा कि जो आपका loss देखो hard magnetic materials यानि permanent magnet का यूज करोगे जो आपके hard magnetic materials के बने हुए है soft magnetic material होता है hard magnetic material होता है hard magnetic material में क्या होगा hard magnetic material में आपका जो hysteresis area है यह hysteresis का कर्व है सबीग है किसका किसस कर्व क्या होगा। और आपका next दियान देना यह आपका soft के लिए है ठीक है यह आपका soft magnetic materials के लिए जिसका stresses कर रूब क्या है? कम है ठीक है इस तरीके से बनेगा ठीक है इस तरीके से कुछ बनेगा यह तो देखो आप यह hard magnetic materials के लिए है hard magnetic materials के लिए और यह आपका soft magnetic, soft iron के लिए है soft iron, soft magnetic material, soft magnetic material के लिए magnetic material, तो दोनों का hysteresis area आप देख सकते हैं कि कितना फर्क है अगर आप इनका यूज़ करेंगे, आप small machines में तो ज्यादा loss होगा अग इनका यूज़ करेंगे, आप large machine में तो loss को compensate किया सकता है वहाँ पर ज्यादा rating है, size की जो machine का size और लेड़ी बहुत ज्यादा है वहाँ पर small losses are compensate, उनको compensate कर सकते हैं जबकि small machines में आप compensate नहीं कर सकते हैं, clear समझ गए चलिए, very good अब आप देखिए आगे इसके बाद आपका लिखा हुआ है कि पोल आपका डिपेंड करता है, polarity of poles depend करता है वो दो चीज़ों पर करता है किसपे किसपे depend करता है, orientation पर depend करता है और excitation पर depend करता है, ठीक है excitation अगर आपका constant DC supply होगा तापके fixed poles generate होंगे, लेकिन अगर आपका excitation list जब अधिक होगा जब आपका हिस्टेसिस अधिया जञादा होगा ठीक है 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 लाज मशीन में वाइनिंग पर्मानेट मैंगनेट विम्ला परसाद अधा जब लगा दोगे तो वहाँ पर वहां पे आप वाइनिंग Permanent Magnet पर नहीं करते हो Permanent Magnet पर उसमें कोई winding नहीं होती है ठीक है आपको वहां पर फिल्ड फ्लशिंग करते हो उसमें आप External DC Supply Suppose करो कि उसका Residual Magnetism खतम हो गया तो आप उसमें Field Flashing करते हो External DC Supply देखके आप वहां पर Small Flux को generate करते हो चाहे वह Electromagnet हो चाहे वह पर्मानेंट मेंगनेट हो ठीक है ध्यान दीजिए दिर ओरियन्टेशन पर डिपेंड करता है और एक्साइटेशन पर डिपेंड करता है तो मैं यहाँ पर दो फिगर बनाऊंगा और दोनों फिगर अपनी अपनी कॉपी में आप जबी लोग बना लीजेगा यह आपके दो पोल हैं जिस पर ओडियन्टेशन अफ वाइंडिंग ध्यान देना कि मैं किस तरीके से कर रहा हूं ठीक है वाइंडिंग का ओडियन्टेशन ध्यान देना दोस्तों कि मैं वाइंडिंग का वाइंडिंग किस तरीके से कर रहा हूं ठीक है आप इस तीज को ध्यान दीजेगा मैं बार-बार बोल रहा हूं और उसके बाद ये topic हम यही पर खतम करेंगे आज के लिए और हम next अभी इसके बाद ही हम चलेंगे next पे next discussion पे जो आपका last time पे numerical रह गया था जो नहीं हुआ था हम उस पर चलेंगे ठीक है अब आशाइन का देखो यहाँ पर तो यह दो साइड़ है अपका ठीक है एक इसए अधर से आपका करेंट इंटर कर रहा है और गर्म को के रहा है एक साइड यह एक सड यह है ठीक है देखो यहां पर देखो सब्सक्राइबермig CT फिर है वर यह निचे से निकाल दिया एक यहाँ पर पोल है जिस पर हम ने वायन लिगत को नीचे से बांधा हुआ है नीचे से बांधा हुआ है और यहां पर उपर से वायर को निकाल दिया ठीक है अब आप direction आप direction of current देखो और direction of magnetic flux देखो according to right-hand screw rule right-hand screw rule के according आप direction of magnetic field और direction of current को ध्यान दिजे जब किसी conductor में किसी conductor में current आई जब कोई current जब कोई conductor है ये उसमें right hand screw rule लगाएंगे आप तो यहाँ पर अगर thumb direction of current को show कर रहा है तो जो आपकी remaining fingers है ये आपकी direction of magnetic flux को show करती है ठीक है direction of magnetic flux को show करती है clear है सभी लोग screw rule को दिहां से सुन लीजिए right hand screw rule क्या कहता है आपको if a conductor shows the direction of current अगर आपका conductor direction of current को show कर रहा है direction of current को show कर रहा है तो जो उंगलिया है वो direction of flux को show करती है similarly आपको यहाँ पर just ultra लगाना है क्योंकि आपका conductor को क्या कर दिया है यहाँ पर conductor को बांध दिया गया है ठीक है समझ में आया देखो यहां पर आपका क्या है यहां पर आपको इस यहां पर बांद दिया है तो हम direction of current क्या हो गया मेरा direction of current देखो यहां पर अंदर जा रहा है न दोस्तों इसमें direction of current क्या है अंदर जा रहा है और यहां पर बाहर आ रहा है यहां पर देखो यहां से बाहर आए क्या है direction of current आपका बाहर निकल रहा है देखो यह पर बाहर निकल रहा है जास आप 갖 निकलेगा तो इसका मतलब अंदर पोल के अंदर कैसे अंदर करता हैyin हrsz से नौर्थ ट्रेवल करता है तो यह call के अंदर अला पाड है यहां नौर्थ हो जाएगा यहां साउथ है यहां North है तो यहां South है ठीक है देखो जब यह पोल के अंदर की बात होगी Flux कैसे travel करेगा Flux आपका उपर सो कर रहा है ना दोस्तों Flux उपर सो कर रहा है इसका मतलब South यहां पर होगा North यहां होगा तभी तो पोल के अंदर South से North जाएगा समझ में आ गया है यहां पर सभी लोगों को क्लियर हो गया orientation का orientation का मतलब क्लियर हो गया बताई यहां पर orientation और excitation का मतलब क्लियर हो गया की नहीं क्लियर सकते हो गया जाएगा की क्लियर सभी लोगों को क्लियर सभी लोगों को कि एंच अब झूकेह मैं फिर से बता देता हूं एक बार कि अ है है के पूल टॉपिक है पूल रहा है चलो देखो कि देखो यह पर मैं खर फिर से बता देता हूं आपने एक के कें वाइंड या फिन यापने इस यह धुक् Lan करो कि आपके सामने एक iron का piece था आपने iron के piece में आपके उपर से वाइडिंग कर रखी है यानि आपने ऐसे बांदा और यह से बांद के आप नीचे से अपने सब्सक्राइब और करेंगे हैं अब किसी एक को रेफरेंस मान के करेंगे एक को रेफरेंस मानेंगे यहाँ पर अंदर से जो जो या रहा है जो आपको दिखुशेए रहा जो अंदर से वायर जा रहा है उसमें current का direction क्या है बाहर है तो आपका direction of current अगर यह है बाहर है तो आपका thumb क्या represent कर रहा है उपर represent कर रहा है तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि pole के अंदर हम direction of flux को बता रहे हैं तो pole के अंदर पोल की अंदर direction of flux क्या होता है south से north होता है तो south से north देखो आप जा रहा है इसका मतलब यह pole कौन सा हुआ यह pole south pole हुआ similarly यहाँ पे ध्यान दो कि यहाँ पे आपने direction of current को यह दिखा रहा है कि आप direction of current देखो अंदर वाले wire की बात यहाँ भी कर रहे थे तो अंदर वाले wire की बात यहाँ भी करेंगे अब इसमें देखो direction of current क्या है अंदर जाता हुआ है direction of current अंदर जा रहा है इसका मतलब थंब क्या represent कर रहा है नीचे थंब नीचे represent कर रहा है इसका मतलब यह क्या है कि यह दिखा रहा है कि flux बाहर जा रहा है इसका मतलब यह North Pole हो गया और Flux यहां से इससे निकलेगा और South में Enter कर जाएगा समझ में आ गया सभी लोगों को अब भी यहां पर सभी लोगों को समझ में आ गया होगा Clear ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो समझ में आ गया है सभी लोगों को यहां पर इसमें चला दुआ कि सभी लोगों को समझ में आ गया है यहां पर Pole का Excitation और Orientation से मतलब क्या है अब हम आगे द्यान देते हैं इसको आगे next चलते हैं next discussion जो आपका last time पे एक numerical रह गया था जो नहीं हो पाया था उस numerical को यहां पर देख लिजे वो numerical मैं आप सभी के सामने रिप्रेजेंट करूंगा आप सभी लोग एक बार फिर से answer दीजेगा उसका answer minus 50 by 121 sorry मैं फिर से आपके सामने discuss करूंगा clear हो गया सभी लोगों को चली वेरी गुट के देखो आपका numerical क्या था वो numerical देख लिजे जो लाइस टाइम पर नहीं हुआ था प्लस माइनस पांच वोल्ट यह आपका आप ही में से किसी student का doubt है और यहां पर doubt मैं आपके clear करता हूं कभी-कभी तो यह आपका 2 ohm का resistance है सभी लोग फटा फट इसका answer दीजेगा यह minus plus में V है और यह आपका current है 2V dependent current source है और dependent voltage source है current इसमें I flow हो रहा है इसमें निकालना था power by dependent current source पावर बाई dependent current source पावर बाई dependent current source ऑप्शन ए है 50 by 121 watt B option है minus में 50 by 121 watt C option था 10 by 11 watt और D option था आपका minus 10 by 11 watt सभी लोग इसका answer देने का try किए जो लोग आज नए है उसके बाद मैं यहां पर इसको solve करता हूं ठीक है सभी लोग इसका answer दीजिए machine अब इसके बाद remaining topics जो machine के रह गए हैं वह मैं आपको curl कराऊंगा ठीक है जो remaining topics रह गए हैं आपके machine के वह मैं आपको curl कराऊंगा सभी लोग फटा-फट इसका answer दीजिए और उसके बाद हम next class में मिलेंगे electronics student winding orientation से यही effect पढ़ता है कि आपके पोल चेंज हो जाते हैं ठीक है winding के orientation से यही effect पढ़ता है कि आपके पोल चेंज हो जाते हैं ठीक है ठीक है प्रदीप कुमार आपको यहां से ब्लॉक होना है क्या प्रदीप कुमार आपको यहां से ब्लॉक होना है तो बता दीजिए अराधना पाठक जीडी की class के बारे में मुझे कोई information नहीं है ठीक है कि दिनेश कुमार गुपता electrical basics खतम हो गया कि स्फियार जीओ मशीन में कोर लासस को कम करने के लिए यूद्ट किया ज़ता है संजे कुमार यादव CRGO cold rolled grain oriented machine transformer में core losses को कम करने के लिए यूज़ की जाती है dependent current source के द्वारा जो power deliver हो रही है वो ही power बतानी है ठीक है चलो कोई answer नहीं दे रहा है बार बार यहां PDF PDF कर रहे हैं सभी लोग मैंने यहां पर slide तयार करवा दी अभी भी लोगों को PDF ही चाहिए देखो कैसे करेंगे इस question को यहां पर एक बार KVL लगाए इसमें तो KVL लगाओगे तो आपको क्या मिलेगा 5-3i minus में plus में V जो voltage का orientation आपका given है वही ले लो आप तो V is equal to क्या हो जाएगा 4i minus में 5 हो जाएगा ठीक है इस चीश को ध्यान दीजे कि जब आप KVL लगा देंगे तो जो V इस voltage की value है इस voltage को plus में ले लीजे और V की value आजाएगी 4i minus में 5 अब आप यहां पर केसियल लगा दीजें तो यहां पर केसियल लगाओगे तो क्या मिलेगा i plus में i plus में 2v is equal to V divided by 2 यह मिलेगा जो current आ रही है यहांपे i आ रही है और 2v प्लस में यहांपे current जा रही है तो current जो जा रही है वो है minus में v divided by 2 यानि plus में plus में v divided by 2 is equals to 0, ठीक है, suppose करो कि यहां से भी current आई रही है, तो यह क्या हो जाएगा, plus में v divided by 2, clear, सभी लोगों को clear हो गया है यहां पर, यह voltage है, देखो यहां पर, यह voltage है, minus में v न, minus side यहां पर है, minus v उपर हो गया, ठीक, अब i is equals to क्या हो जाएगा, 5 minus में, minus minus plus, 5 plus में v, small v, divided by, minus में 3i भी है, minus में 3i, इतना लंबा KCL करने से अच्छा है कि बेटर होगा कि हम इसमें KVL लगा लें दुबारा से, इतना लंबा KCL करने से अच्छा है कि हम इसमें दुबारा KVL लगा लें, ठीक है, देखो, हम दुबारा KVL लगाएंगे, तो 5 minus में i, minus में 3i, और plus में v अब यहां पर जो current जा रहा है, वो कितना जा रहा है, i plus में 2v जा रहा है कि नहीं, i plus में 2v जा रहा है, तो कितना हो गया, 2i plus में 2v, यह हो गया आपका, is equals to zero, ठीक है, 5 minus में i, minus में 3i, plus में 2, i plus, अब v की value अपने निकाल ली है, 4i minus में 5, तो 2 इंटू 4i माइनस में 5 is equal to 0 माइनस में 5 is equal to 0 तो 5 माइनस में 4i प्लस में 2i प्लस में ये कितना हो गया 8i 2 का अंदर गुड़ा कर दो तो 8i 8i plus i 9i अंदर में लिख देता हूं 9i माइनस में 10 is equal to 0 5 माइनस में 4i प्लस में 18i माइनस में 20 is equal to 0 ठीक है सभी लोगों को समझ में आगया हो गया यहां पर देखो ये clear है सभी लोगो आज बन जाएगा गौतम कुमार ये आज हो जाएगा ठीक है प्लस में 2i ये माइनस साइन ले लो माइनस साइन मैं kvL लगा रहा हो तो मेरा direction क्या है opposite है तो इसलिए मैंने माइनस साइन लिया हुआ तो माइनस में 2 9i माइनस में 10 ठीक है तो ये हो जाएगा माइनस में 18i और ये हो जाएगा प्लस में 20 ठीक है तो अब देखो current i का क्या value हो गया current i सभी लों को दिख रहा है नहीं आपर अच्छा ज्यादा इधर हो गया तो देखो इधर क्या हो गया 25 is equals to by side i is equals to कितना हो जाएगा 25 is equals to by side 25 25 25 is equals to by side minus 10 minus 10 or minus 20 ठीक है तो कितना हो गया 25 divided by 22 25 divided by 22 ठीक है यह हो गया आपका current current की value आपको मिल गई है ठीक अब आप देखो आपको वी पता है आपको कितना है 4i minus में 5 अभी अभी आपने निकाला था तो 4 multiply by 25 divided by 22 minus 5 कितना हो गया यह 100 minus 10 divided by 22 आपका voltage मिल गया minus 10 divided by 22 यह आपको voltage मिल गया सभी लोग का समय में आ गया V आपको मिल गया minus 10 divided by 22 अब आप क्या करोगे अब आपको voltage पता चल गया है current निकाल लो तो current क्या है आपका 2 into V है तो 2 multiply by V आपका minus 10 divided by 22 यह नहीं में 10 divided by 11 और आपको power निकालना है P is equals to V into I आपको current आपका पता है कि 2 V है 2 V है तो V आपका हो गया minus में 10 divided by 22 multiply by minus 10 divided by 11 तो यह हो जाएगा आपका इससे काट लो 5 यह हो जाएगा 11 आपको हो जाएगा 50 divided by 121 माइनस में 150 यह आपका plus में आएगा चिक है माइनस में 50 divided by माइनस में 50 divided by 121 what is the answer बी आंसर होगा इसका माइनस में 50 divided by 120 what is the answer clear मन्रूप सिंग डाउट का मन्रूप सिंग का डाउट था यह ठीक है मन्रूप सिंग का डाउट था यह ठीक है अरे opposite polarity दे रखी है ना यार opposite polarity दे रखी है तो इसलिए इसका साइन तो प्लस में होगा ना यह प्लस में हो जाएगा यह यह माइनस में है आपका तो प्लस और माइनस क्या होता है माइनस होता है तो माइनस 50 by 121 हो जाएगा ना clear कि सब्सक्राइब करने के लिए यहां पर आर्मेचर कोर बना रहे हो जिसको आप रोटेट कराना है जाप रोटेट कराना है तो आप इसनी इसनी शॉफ्ट कोर का यूज नहीं कर सकते आपको hard magnetic materials का यूज करना होगा ठीक है समन में आ गया है यहापर माइनस 50 by 120 वाट देखो एक बार फिट से यह आपर बता देता हूँ मैं कि यहाँ पर अपर यहाँ पर यहाँ पर एक बार बार की विल लगाइए के विल लगा ऊगे तो आपकी वेलियू मिल जाए गी 4 इओ Ms. 5 का यहां से करन्ट 25 विपाइस आई और आएका वेलीव कुल जाएगा 25 इवाइड वाइस जबाएेक बार आइक यह कि वैल्यू आ गया तो आप यहां से आई की वैल्यू निकाल लो यहां को बॉट क्लियर सभी लोगों को चलिए very good अब वाकी सारे students next class में हम लोग कल मिलेंगे अब machine के next topic के साथ next कल में start करूँगा armature core ठीक है armature core start करूँगा और उसके बाद machine ऐसा ही continuous चलती रहेगी जब तक machine पूरा-पूरा खतम नहीं हो जाता ठीक है हर एक machine को हम detail में पढ़ेंगे with reason पढ़ेंगे कि कहाँ पर क्यों किस लिए use किया जाता है आपके doubt यहाँ पर class को ज़्यादा disturb मत किया करो आपके doubt को discussion करूंगा मैं जब यहाँ पर पूरा topic पढ़ा लूँगा बीच बीच में जब मुझे time मिलता है तो मैं यहाँ पर देखता भी हूँ doubt discussion भी करता हूँ class को disturb मत किया कीजिए please मैं सभी लोगों से request कर रहा हूँ ठीक है चलिए next अब बाकी कल मिलते हैं तब तक के लिए good night सभी लोगों को thank you यहाँ पर जुड़ने के लिए जितने सारी लोग आज जुड़े हैं यहाँ पर पसंद आएक तो यहाँ पर लाइक कीजिएगा शेयर करिएगा दोस्तों में ज्यादा ज्यादा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल में जो आज नए है ठीक है बाकी यह doubt था आपका क्लियर हो गया thank you so much चलिए बाई बाई